Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं पाचन तंत्र यानी digestive system के बारे में बताऊंगी, जो आपको बहुत चीज़ें पता नहीं होगा दोस्तों, वो आज इसमें जानेंगे और बिल्कुल फैक्ट बताएंगे। इससे आपके चार से पांच क्वेश्चन एकदम करेक्ट हो जाएंगे किसी भी एग्जाम्स में। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ऐसे क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हम जानेंगे कि पाचन तंत्र है क्या और कितने चरण में यह संपन्न होता है। तो पाचन तंत्र के पांच चरण यानी कि अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण और बहिष्करण के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप यदि Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, चाहे वो T G T, P G T, K V S, N V S, L T किसी भी स्टेट का हो। एंड दोस्तों, सौ से ज़्यादा videos previous year M C Q question पर बनाए गए हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। और ये digestive system जो बायो वाला पार्ट है, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, ये हर एक एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं पाचन तंत्र digestive system क्या है और कितने चरण में संपन्न होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कि पाचन है क्या, पाचन कहते किसे हैं। जैसे कि दोस्तों, जटिल भोज्य पदार्थों को विभिन्न एंजाइमों तथा जल की उपस्थिति में सरल भोज्य पदार्थों में विघटित करना पाचन कहलाता है। क्या समझे? जैसे कि जटिल भोज्य पदार्थों जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, इनको सरल भोज्य पदार्थों में बदलना, जैसे कि विभिन्न एंजाइमों की सहायता से। जैसे हमारे मुख में, मुख में कौन सा एंजाइम होता है, टायलिन की सहायता से, मुख में टायलिन की सहायता से ये हमारे कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च, कार्बोहाइड्रेट यानी स्टार्च को माल्टोज में बदलता है। एंड उसके बाद हमारा जाता है मुख से आमाशय में, आमाशय में आपके एच सी एल से मुलाकात होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, एंड एक कीटाणुओं को, कंकड़ पत्थर को जलाकर नष्ट कर देता है। एंड इसमें जठर रस होता है आमाशय में, उसमें बहुत सारे एंजाइम्स पाए जाते हैं जैसे कि pepsin, rennin, gastric lipase. Pepsin जो होता है वह एच सी एल की सहायता से प्रोटीन को प्रोटीन प्रक्रिया करके पेप्टोन में बदलता है, और रेनिन जो होता है दूध को कैसीन में बदल देता है, और गैस्ट्रिक लाइपेज जो होता है वह फैट को पचाता है। उसके बाद आमाशय से जाता है छोटी आंत में, और छोटी आंत में जाते समय वह छोटी आंत के पहले पार्ट डेडुनम में अग्नाशयी की नली जुड़ा रहता है, जिससे अग्नाशयी रस वहाँ पे भोजन में मिलता है। जैसे अग्नाशय से निकलने वाले एंजाइम जो होते हैं, एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन। एमाइलेज जो होता है कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है, लाइपेज जो होता है बाइल के साथ मिलकर फैट को पचाता है, फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में बदलता है, और ट्रिप्सिन जो है वह प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है। और वही भी मुलाकात होता है यकृत से स्रावित होने वाले, लीवर से स्रावित होने वाले पित्त रस का, बाइल डक्ट का, जो डेडुनम में अग्नाशयी नली और पित्त रस का पित्त पित्ताशय की नली जुड़ी होती है, तो पित्ताशय की नली से पित्त रस यहाँ पे मिलता है और फैट्स को पचाने में मदद करता है। उसके बाद छोटी आंत में जाता है और छोटी आंत में इरेप्सिन जो होता है वो प्रोटीन को अमीनो एसिड में फिर बदल देता है और लैक्टोज, सुक्रोज, माल्टोज, इन्वर्टेज से मिलता है जो ग्लूकोज का पाचन करने में सहायता करता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं दोस्तों कि जटिल भोज्य पदार्थों को विभिन्न एंजाइमों तथा जल की उपस्थिति में सरल भोज्य पदार्थों में विघटित करना पाचन कहलाता है। ठीक है, जैसे कार्बोहाइड्रेट का ग्लूकोज में परिवर्तित होना, प्रोटीन का अमीनो एसिड में परिवर्तित होना एंड फैट का फैटी एसिड ग्लिसरॉल में परिवर्तित होना, ये होता है हमारा पाचन। इस पाचन के पांच चरण होते हैं। कौन कौन से पांच चरण होते हैं? पहला है अंतर्ग्रहण, इंजेशन, दूसरा है पाचन यानी डाइजेशन, तीसरा है अवशोषण यानी एब्जॉर्प्शन, चौथा है स्वांगीकरण यानी कि एसिमिलेशन, चौथा है बहिष्करण यानी इंजेशन। इन पांचों चरणों के बारे में हम जानेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे अंतर्ग्रहण की। जैसे कि अंतर्ग्रहण, जैसे भोजन को हम मुख गुहा के अंदर धारण करते हैं, वह हुआ अंतर्ग्रहण, यानी हम भोजन को अंदर ले लिए। उसके बाद आता है डाइजेशन यानी पाचन की क्रिया। जब मुख, भोजन को हम मुख के अंदर ले लिए, उसके बाद डाइजेशन प्रारंभ होता है, हो जाता है। मुख के अंदर लेते ही डाइजेशन प्रारंभ हो जाता है। जैसे कि भोजन का छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटना ही पाचन कहलाता है। जैसे कि खाए हुए अविलेय ठोस भोजन को घुलनशील एवं अवशोषणीय रूप में परिवर्तित करना, यानी कि भोजन को अविलेय ठोस पदार्थ भोजन को घुलनशील एवं अवशोषण के योग्य बनाने में, में परिवर्तित होना ही भोजन का पाचन कहलाता है।
यह पाचन दोस्तों मुख से ही प्रारंभ हो जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि पाचन कहाँ से प्रारंभ हो जाती है? हमारे मुख से ही भोजन प्रारंभ हो जाती है। और मुख में किसके द्वारा पाचन होता है? टायलिन एंजाइम द्वारा। टायलिन किसका पाचन करता है? कार्बोहाइड्रेट का, यानी स्टार्च को माल्टोज में बदलता है। फिर अमाशय के अम्लीय अम्लों द्वारा पाचन होता है, ठीक है, अम्लीय अम्ले द्वारा। अमाशय में कौन कौन से एंजाइम पाए जाते हैं? पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज, ठीक है। पेप्सिन प्रोटीन का पाचन करता है, रेनिन दूध का पाचन करता है और गैस्ट्रिक लाइपेज फैट्स को पचाता है। उसके बाद जाता है छोटी आंत में, ठीक है। और भोजन का पूर्ण पाचन होता है छोटी आंत में। तो यहीं पे दोस्तों तीन प्रश्न बन गया कि भोजन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? मुख से ही। अम्लीय अम्लों द्वारा पाचन कहाँ पे होता है? अमाशय में। और भोजन का पूर्ण रूप से पाचन कहाँ पे होता है? छोटी आंत में। ध्यान रखिएगा, पाचन कहाँ से प्रारंभ हो जाता है? मुख से। और भोजन का पूर्ण पाचन कहाँ पे होता है? छोटी आंत में। ये हुआ दूसरा स्टेप, यानी अंतर्ग्रहण पाचन हो गया। अब तीसरा आता है, भोजन का पाचन तो हो गया, ठीक है, वह जटिल भोज्य पदार्थों से एंजाइमों के द्वारा सरल भोज्य पदार्थों में विघटित तो हो गया, यानी पाचन हो गया। अब उसका अवशोषण होगा। तीसरा स्टेप पे क्या होगा? उसका अवशोषण होगा, यानी एब्जॉर्प्शन होगा, यानी कि सूक्ष्म पोषक तत्वों का शरीर में अवशोषण होगा, यानी कि पचे हुए भोजन का रुधिर में पहुंचना अवशोषण कहलाता है। जो पचा हुआ भोजन है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में परिवर्तित हो गया है पच के, वह अब जाएगा हमारे रक्त के माध्यम से समस्त कोशिकाओं में अवशोषित होकर के, जैसे कि छोटी आंत द्वारा आहार नाल के दीवारों द्वारा शोषित होकर रक्त परिसंचरण द्वारा शरीर के विभिन्न भागों में जाना ही अवशोषण कहलाता है। यानी कि भोजन का जो अवशोषण होता है वह ग्रहणी से ही प्रारंभ हो जाता है, यानी मुख के बाद जो ग्रहणी होता है वहां से ही भोजन का अवशोषण प्रारंभ हो जाता है। और दोस्तों जो औषधि होता है और एल्कोहल होता है, तो औषधियों और एल्कोहल का अवशोषण जो होता है वो आमाशय में यानी स्टोमच में होता है। एंड पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूरी तरह से अवशोषण जो होता है वह छोटी आंत में होता है। छोटी आंत में विलाई पाए जाते हैं, जिसे रसांकुर कहते हैं हिंदी में, और उन विलाई के द्वारा, विलाई में के द्वारा छोटे छोटे रोए जैसी संरचना होती है उसमें, जिसके द्वारा रक्त तथा लसिका वाहिनियां, उसमें जो विलाई में रक्त तथा लसिका वाहिनियां होती हैं, और यही विलाई इन पोषक तत्वों को अवशोषण करके रक्त के द्वारा कोशिकाओं तक पहुंचा देती हैं, विभिन्न अंगों तक पहुंचा देती हैं।
इस प्रकार और दोस्तों जल व खनिज लवणों का जो अवशोषण होता है वह बड़ी आंत में होता है। ठीक है, भोजन का अवशोषण कहाँ से प्रारंभ होता है? ग्रहणी से। और औषधि अल्कोहल का अवशोषण आमाशय में होता है और पचे हुए भोजन का पूरी तरह से अवशोषण छोटी आंत में होता है। छोटी आंत के कहाँ पे? बिलाई द्वारा। और जल व खनिज लवणों का अवशोषण कहाँ पे होता है? बड़ी आंत में। इतने सारे क्वेश्चन दोस्तों एक ही वीडियो में। ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। एंड दोस्तों ये पूछेगा कि छोटी आंत में भोजन का पूरी तरह से अवशोषण होता है तो किसके द्वारा होता है? विलाई के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा भोजन को अवशोषित करके रक्त वाहिनियों के द्वारा कोशिकाओं तक या अंगों तक पहुंचाया जाता है? तो विलाई के द्वारा। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन आठ दस क्वेश्चन इसमें बन गए। तो यहाँ पे दोस्तों इतने सारे क्वेश्चन बने कि भोजन का पाचन कहाँ पे प्रारंभ होता है? मुख से। और भोजन का पूर्ण पाचन कहाँ होता है? छोटी आंत में। भोजन का अवशोषण कहाँ से प्रारंभ होता है? ग्रहणी से। औषधि अल्कोहल का अवशोषण कहाँ होता है? आमाशय में। पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूरी तरह से अवशोषण कहाँ होता है? छोटी आंत में, बिलाई द्वारा। एंड जल व खनिज लवणों का अवशोषण कहाँ होता है? बड़ी आंत में। बड़ी आंत में केवल दो चीजों का, जल और खनिज लवणों का अवशोषण होता है। ठीक है, और नेक्स्ट स्टेप आता है भोजन को अंतर्ग्रहण कर लिए, पाचन कर लिए, अवशोषण भी कर लिए, अवशोषण करके हमारे रक्त वाहिनियों के द्वारा कोशिकाओं यानी अंगों तक पहुंचा दिया गया। अब बारी आती है स्वांगीकरण की, एसिमिलेशन की, यानी जो अवशोषित हुआ है पोषक तत्व उसका हमारे शरीर में उपयोग होना ही स्वांगीकरण कहलाता है। यानी कि पोषक तत्वों का उपयोग होना स्वांगीकरण कहलाता है। यानी कि अवशोषित भोजन का शरीर द्वारा या कोशिकाओं द्वारा उपयोग में लाया जाना ही स्वांगीकरण कहलाता है। जैसे कि दोस्तों अमीनो अम्ल यकृत में पहुंचकर अमोनिया में टूट जाता है, जिससे यूरिया का निर्माण होता है और वह मूत्र के साथ शरीर से बाहर हो जाता है। उसी प्रकार कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में बदलकर रक्त के द्वारा हमारे समस्त अंगों तक पहुंचाया जाता है अवशोषित होकर, और कोशिकाओं में पहुंच करके माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन के अभिक्रिया करके ऊर्जा का निर्माण करता है और हम उस ऊर्जा को अपने शरीर में समस्त कोशिकाओं द्वारा उपयोग करते हैं, कार्य में उपयोग करते हैं। यही स्वांगीकरण है। और जो वसा होता है फैटी एसिड या ग्लिसरॉल में परिवर्तित होकर के हमारे एडिपोज टिश्यू के नीचे जमा होकर के हमारे शरीर की रक्षा करता है। एंड दोस्तों जब जैसे कि दोस्तों कार्बोहाइड्रेट हमें ऊर्जा प्रदान करता है ग्लूकोज के रूप में, जो प्रोटीन होता है अमीनो एसिड में परिवर्तित होकर हमारे शरीर की वृद्धि, विकास और कोशिका की टूट फूट की मरम्मत करता है। और जो फैटी जो वसा होता है फैटी एसिड के रूप में हमारे एडिपोज टिश्यू के नीचे जमा होकर के हमारे त्वचा की रक्षा करता है, उसको चिकना बनाए रखता है, ठीक है, स्मूथ बनाए रखता है।
जैसा कि दोस्तों स्वांगीकरण में इस सब का उपयोग हो गया, बट जो मिनरल्स एंड विटामिन्स होता है उनका पाचन नहीं होता है, यानी खनिज लवणों और विटामिनों का पाचन नहीं होता है। ये खुद एक सूक्ष्म पोषक तत्व हैं जो शरीर में सीधे ही अवशोषित हो जाते हैं। पाचन क्रिया में सबसे महत्वपूर्ण एंजाइम एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन है। एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च में, ग्लूकोज में बदलता है, लाइपेज वसा को फैटी एसिड में बदलता है, ग्लिसरॉल में बदलता है और ट्रिप्सिन प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है। तो दोस्तों हमारा अंतर्ग्रहण हो गया, पाचन हो गया, अवशोषण हो गया, स्वांगीकरण हो गया, यानी कि उपयोग भी हो गया हमारे शरीर में उस पोषक तत्वों का। अब बात आता है बहिष्करण की, इजेक्शन की, यानी कि इन सभी क्रियाओं के बाद, अवशोषण होने के बाद, हमारे शरीर में उसका भोज पोषक तत्वों का उपयोग होने के बाद जो पदार्थ बचता है, जो अवशिष्ट पदार्थ बचता है, उन अवशिष्ट पदार्थों का बाहर निकलना ही बहिष्करण कहलाता है। जैसे कि दो, दोस्तों जो अनपचा भोजन है, जो नहीं पचा है, उन भोज्य पदार्थों को, उन भोजन में वह भोजन जो है अंत में बड़ी आंत में पहुंचता है। छोटी आंत द्वारा समस्त चीजों का अवशोषण हो गया, जो नहीं पचा है, जिसका अवशोषण नहीं हुआ है, जो पचा नहीं है, वह आ जाता है बड़ी आंत में, और जहां जीवाणु इसे मल में बदल देते हैं। और यहाँ कोई एंजाइम, यानी बड़ी आंत में कोई एंजाइम नहीं होता है, ये ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे कोई पाचन नहीं होता है बड़ी आंत में, और जो मल होता है दोस्तों वह आप लास्ट में रेक्टम के द्वारा बाहर निकल जाता है। और जो मल में दुर्गंध होता है दोस्तों वह इंडोल और स्केटॉल नामक पदार्थ के कारण होता है। तो दोस्तों ये पांचों क्रियाएं द्वारा भोजन का पाचन पूर्ण होता है। अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण और बहिष्करण, इन पांचों चरणों के बारे में मैंने बताया। आई होप कि दोस्तों सभी टॉपिक आपको समझ में आए होंगे। इसी पांचों टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको बन जाते हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो हर बार पूछे जाते हैं और कंफ्यूजिंग भी होते हैं आप सब। तो दोस्तों आई होप कि सभी कंफ्यूजन आपका दूर हो गया होगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में पाचन तंत्र के अंतर्गत आहार नाल में जितने भी अंग आते हैं, मुख गुहा, ग्रसनी, ग्रासनली, अमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, इन सभी के बारे में कौन कौन से एंजाइम होते हैं, क्या क्रिया करती है, कहाँ पे क्या क्रिया होता है, इसके बारे में बताऊंगी दोस्तों। उसके बाद इसके एक एक अंग में के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। जो सहायक अंग है, यकृत है यानी लीवर, अग्नाशय यानी अग्नाशय के बारे में, उसमें जितने भी एंजाइम्स हैं एंड हार्मोन्स हैं उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। जो अग्नाशय यानी पैंक्रियाज हैं उसके अंतर्गत जितने भी कोशिका हैं, जैसे कि लंगरहैंस की दीपिका से क्या स्रावित होता है, जैसे कि दोस्तों लंगरहैंस की दीपिकाओं से बहुत सारे अल्फा कोशिका, बीटा कोशिका, डेल्टा कोशिका, एफ कोशिकाएं होती हैं, उनके बारे में बताऊंगी। तो दोस्तों आई होप कि सभी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। एंड दोस्तों जो भी कमी होगी वीडियो में उसको भी बताइए। एंड दोस्तों यदि आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय।